हेलो दोस्तों, क्या हाल है आपके? I hope सब बढ़िया होंगे। तो दोस्तों लास्ट क्लास में हमने पढ़ा था बेसिक्स ऑफ Auditing, उसके ऑब्जेक्टिव्स, उसके फीचर्स, ठीक है। और मैंने आपसे ये भी कहा था कि नेक्स्ट क्लास में उसको रिवाइज़ करके आना, चाहे दस मिनट का ही पढ़ के आना, बट रिवाइज़ करके आना। बट मैं जानता हूँ आप में से कितने लोगों ने रिवाइज़ किया होगा और कितने ने नहीं। चलो कोई नहीं, आ, आज का सेशन स्टार्ट करने से पहले हम पिछला पिछला एक बार रिवाइज़ कर लेते हैं जल्दी से जल्दी। वन मोर थिंग <clears throat> कि आज आज से हम थोड़ा सा अपना टीचिंग पेस और पढ़ने का तरीका पे फास्ट रखेंगे, ठीक है। जैसे हमने फर्स्ट क्लास में बहुत स्लो किया था, जस्ट टू मेक श्योर कि आपको Auditing का बेसिक वर्ड बाय वर्ड पता होना चाहिए और उसमें क्या चीज़ आपको ध्यान देनी चाहिए लिखते टाइम वो भी पता होना चाहिए, ठीक है। बट आज से ऐसा नहीं होगा, आज से हम थोड़ा सा फास्ट रखेंगे क्लास को, ठीक है। चलो एक बार पुराना वाला रिवाइज़ कर लेते हैं जो हमने कल पढ़ा था। चलो <clears throat> हमने क्या क्या पढ़ा था वैसे देख लेते हैं हम। हमने पढ़ा था Auditing, यानी ऑडिट ऑडिट या फिर Auditing का मीनिंग क्या होता है, डेफिनेशन क्या होती है, जिसमें हमने पढ़ा था उसके अंदर हमें दो चीज़ें ध्यान में रखनी है, सिस्टमेटिक एंड इंडिपेंडेंट एग्जामिनेशन, ठीक है। Systematic systematic and independent examination, ठीक है। दो वर्ड ये ध्यान रखने हैं। तीसरा वर्ड आपको ऑडिट रिपोर्ट, यानी आपको सब कुछ चेक करने के बाद आ, अपनी ऑडिट रिपोर्ट में उसे मेंशन करना है, ठीक है। सेकंड चीज़ हमने क्या पढ़ी थी, Auditing के फीचर्स क्या होते हैं, ठीक है। फीच, फीचर्स मैंने आपको ये भी बताया था कि फीचर्स होते क्या हैं। फीचर्स वो होते हैं जो सामने से आपको दिखते हैं किसी भी इंसान में, किसी चीज़ में। जैसे अगर मैं डेफिनेशन में देखूं किसी के मीनिंग में, तो Auditing के मीनिंग में भी जो भी चीज़ आ रही है सामने से आपको दिख रही हैं, वो हो गए उसके फीचर्स। इसमें हमने एग्जांपल लिया था फीचर्स क्या होते हैं ये समझने के लिए, ऋतिक का एग्जांपल लिया था कि ऋतिक के फीचर्स क्या हैं। जैसे बहुत से बच्चों को अभी याद होगा कि नहीं होगा। देखो ऋतिक के फीचर्स क्या हमने देखे थे, हाइट अच्छी है उसकी, बॉडी अच्छी है, ठीक है, डांस अच्छा करता है, एक्टिंग अच्छी करता है। ऋतिक को देखकर सब यही चीज़ें बता पाएंगे ना, तो ये होते हैं उसके फीचर्स।
फीचर्स क्या थे? सिस्टमेटिक प्रोसेस है, एक साइंटिफिक और सिस्टमेटिक प्रोसेस है। ऐसा नहीं है कि वो हवा में कुछ भी कहीं से भी आप चेक करोगे, हर चीज़ करने का एक तरीका होगा, ठीक है। इसमें आपको वर्ड ध्यान रखना है, सीक्वेंस ऑफ एक्टिविटी। चलो दूसरा पॉइंट क्या था, थ्री पार्टी रिलेशनशिप। अब Auditing में तीन पार्टियां होती हैं, कौन कौन सी होती हैं? एक तो भैया जो मालिक है कंपनी का यानी शेयर होल्डर, उसको चलाने वाले कौन, यानी कि मैनेजर या फिर आप बोर्ड ऑफ डायरेक्टर भी बोल लो। तीसरा ऑफ कोर्स ऑडिटर जो कि ऑडिट करेगा। तीन पार्टी होती है इसके अंदर, ठीक है। और क्या था इसमें, सब्जेक्ट मैटर। सब्जेक्ट मैटर क्या होता है कि किस चीज़ के लिए हम ऑडिट कर रहे हैं, ठीक है। हमें खाली पूरा स्टैट्यूटरी ऑडिट करना है, पूरे बुक्स का ऑडिट करना है, या फिर सिर्फ एसेट का ऑडिट करना है, या फिर किसी लोन का ऑडिट करना है, या किसी पर्टिकुलर सेल्स का ऑडिट करना है, ठीक है। तो सब्जेक्ट मैटर भी होता है ना ऑडिट में, ऐसा नहीं है कि एक ही तरह का ऑडिट होता है, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट हमारा है <clears throat> evidence. एविडेंस यानी सबूत। अब ऑडिट करोगे आप तो आपके पास सबूत तो होना चाहिए ना, जो भी आप चीज़ बताना चाहते हैं आगे। तो सबूत यानी evidence, one of the feature of auditing. Next अपना आता है एस्टेब्लिश क्राइटेरिया। एस्टेब्लिश क्राइटेरिया में हमने क्या चीज़ ध्यान दी थी कि एफआरएफ, जो भी ऑर्गेनाइजेशन है, जो भी हमारा क्लाइंट है, पार्टी है, ठीक है, कंपनी है, वो किस दायरे में आ रही है, उस दायरे में रह के हमें ऑडिट करना है, उस दायरे को देख के ऑडिट करना है। कंपनी, कम, अगर किसी हम कंपनी का ऑडिट कर रहे हैं, यानी किसी प्राइवेट लिमिटेड का ऑडिट कर रहे हैं, ठीक है, प्राइवेट लिमिटेड या फिर सिर्फ लिमिटेड, तो ये कंपनीज एक्ट में आती हैं। तो हमें कंपनीज एक्ट में देखना है, कंपनीज एक्ट 2013 में क्या-क्या चीज़ें उनको करने को बोला है, क्या-क्या चीज़ें वो कर रहे हैं, क्या-क्या चीज़ें नहीं कर रहे हैं। <coughs> सॉरी, जैसे कि कंपनीज एक्ट में ये बोला हुआ है कि books of account double entry book का सिस्टम से ही बन सकती हैं, कंपनियां सिंगल एंट्री बुक मेंटेन नहीं कर सकती, ठीक है। तो ऐसे ही कंपनीज एक्ट में बहुत सी चीज़ें बताई हुई हैं, उसी हिसाब से आपको ऑडिट करना है। नेक्स्ट पॉइंट है अपना लास्ट है ओपिनियन। ऑफ कोर्स सब कुछ चेक करने के बाद ऑडिटर अपनी क्या देगा, ओपिनियन देगा कि books of account true and fair view दे रही हैं या नहीं। ये हो गया आपके फीचर्स। उसके बाद आते हैं अपना ऑब्जेक्टिव। ऑब्जेक्टिव दो प्रकार के थे, <coughs> सॉरी, पहला प्राइमरी, दूसरा सेकेंडरी। अब प्राइमरी ऑब्जेक्टिव हमने क्या डिस्कस किया था? प्राइमरी ऑब्जेक्टिव हमें सिर्फ दो चीज़ ध्यान रखनी है कि ऑडिटर क्या करता है, ओपिनियन देता है कि ट्रू एंड फेयर व्यू है कि नहीं है, कोई भी बुक्स या फिर ट्रांजैक्शन सही से बनी हुई हैं और सही तरीके से हमें वो समझ में आ रही हैं या नहीं, इतना ही मतलब है, ठीक है। तो आपको ये दो चीज़ ध्यान देनी है, ट्रू एंड फेयर व्यू और ओपिनियन, ठीक है, ये दो चीज़ ध्यान देनी है।
ये आपको लिखते टाइम ध्यान रखना है। अब इसमें मैं एक और बात बता दूं, <coughs> सॉरी, जिन बच्चों के पास du की बुक होगी, जो लोग या फिर du की बुक से पढ़ रहे होंगे, उन्होंने, उन्होंने उनके, उनकी बुक में क्या ऐसे लिखा हुआ है कि ये पॉइंट्स में दे रखे हैं, वन टू थ्री फोर ऐसे पॉइंट्स दे रखे होंगे। तो सर हम क्या करें, तो आपको ये करना है, एक्चुअल में ये ही है ऑडिट का, अ, प्राइमरी ऑब्जेक्टिव। जो आपके du की बुक में है, वो जो बुलेट्स में दे रखा है, पॉइंट्स में दे रखा है, वो एक्चुअली ऑडिट करने और, अ, प्राइमरी ऑब्जेक्टिव को पाने के लिए हम क्या-क्या करेंगे, वो एक तरह से हम सेकेंडरी ऑब्जेक्टिव में डाल सकते हैं। आपको पेपर में ऐसे लिखना है इतना, ठीक है, ऐसे, अ, पैराग्राफ में लिखना है तो आपको नंबर मिलेंगे। ये बीच-बीच में चीज़ें मैं बताता रहूँगा कहाँ कैसे दे रखा है और हमें क्या लिखना है जिसकी वजह से हमें एग्ज़ाम में नंबर मिले, ठीक है। तो यहाँ हमें दो चीज़ ध्यान रखनी है, opinion, true and fair view. उसके बाद था सेकेंडरी ऑब्जेक्टिव। सेकेंडरी ऑब्जेक्टिव में क्या था कि प्राइमरी ऑब्जेक्टिव को पूरा करने के लिए जो चीज़ें हम करेंगे वो सारी आ जाएंगी सेकेंडरी ऑब्जेक्टिव में। अब सेकेंडरी ऑब्जेक्टिव में ब्रॉड वे में आपके पास दो चीज़ें थी, एरर को चेक करना और फ्रॉड को चेक करना। अगर आप ये दोनों चीज़ें चेक कर लोगे तो आप बता ही दोगे, अपनी ओपिनियन दे ही दोगे कि हाँ ये चीज़ सही है, गलत है, ट्रू एंड फेयर व्यू दे रहा है या नहीं दे रहा। <clears throat> अब एरर क्या होते हैं, एरर क्या था, हमने क्या पढ़ा था, गलती से मिस्टेक, ठीक है, तो उसे बोलते हैं हम एरर। एरर में पांच चीज़ें थी, आ, पांच चीज़ें कौन कौन सी थी, omission, error of omission, error of commission, error of principle, compensating error, duplicate error, ठीक है। आ गया ये रहा। ओमिशन में हमने एंट्री या फिर ट्रांजैक्शन रिकॉर्ड ही नहीं की। कमीशन में हमने रिकॉर्ड की लेकिन गलत रिकॉर्ड कर दी, देखो हमने पार्टी गलत कर दिया था। प्रिंसिपल में, एरर ऑफ प्रिंसिपल में क्या है, हमने, अ, ऑडिट करने का सिद्धांत ही गलत कर दिया, ठीक है। एरर ऑफ डुप्लीकेशन में हमने डबल एंट्री कर दी। कंपनसेटिंग एरर में हमने कुछ ऐसी एंट्री कर दी कि एक एंट्री का इफेक्ट दूसरी एंट्री ने नॉक ऑफ कर दिया, तो देखने में तो सब कुछ बराबर लग रहा है लेकिन वो एंट्री गलत है, ठीक है। उसके बाद आता है, देखो ये, ये हम, हमने उस दिन नहीं दे रखा था तो ये हमने इंक्लूड कर दिया है, इसको आप पढ़ सकते हो एक बार, कंपनसेटिंग एरर और एरर ऑफ डुप्लीकेशन को अगर आपको रीड आउट करना है तो। नेक्स्ट आता है हमारा फ्रॉड। फ्रॉड क्या होता है? फ्रॉड होता है गलती से नहीं, जानबूझ के गलती करना, ठीक है। क्या क्या कर सकते हो आप, क्या आप नहीं मतलब ऑर्गेनाइजेशन में क्या क्या फ्रॉड हो सकते हैं। कैश, स्टॉक एंड अकाउंट्स में चेंजेस करके आप फ्रॉड कर सकते हो, मतलब फ्रॉड हो सकता है।
कैश में आपने सेल्स कर दिया या फिर परचेज कर लिया, फेक एंट्री दिखा दी कि एक्सपेंस हुआ है जी, बट वो एक्सपेंस हुआ नहीं था, आपने वो कैश निकाल लिया। बहुत से तरीक़ों से आप जो करोगे, मतलब कर सकता है इसमें एम्प्लॉय या कोई भी मेंबर, वो हो गया आपका कैश का फ्रॉड। गुड्स का गुड्स का हमने पढ़ा था, गुड्स का फ्रॉड मतलब मिस अप्रोप्रिएशन ऑफ गुड्स का मतलब क्या होता है, गुड्स का चोरी हो जाना। जनरली ये कहाँ होता है, <laughs> जहाँ पे आपका गुड्स छोटा हो और उसका प्राइस ज़्यादा हो। अकाउंट्स में आपने बुक्स ऑफ अकाउंट्स में ही छेड़छाड़ करके फ्रॉड कर दिया हो। ये हमने जल्दी से रिवाइज़ किया है, जो आपको <clears throat> अगर पूरा देखना है तो आप पहले वाले क्लास को रेफ़र कर सकते हो। चलो आज का टॉपिक स्टार्ट करते हैं, प्रेजेंट प्रिंसिपल्स ऑफ ऑडिट। प्रिंसिपल्स क्या होते हैं? <laughs> जैसे हमने एक चीज़ पढ़ी थी लास्ट क्लास में कि फीचर्स क्या होते हैं। फीचर्स हमने ये पढ़ा था कि फीचर जो सामने से डेफिनेशन में दिखता है वो होता है फीचर्स। अब प्रिंसिपल क्या होता है? प्रिंसिपल जो दिखता नहीं है, उसकी अंदरूनी चीज़ें होती हैं प्रिंसिपल। जैसे हमने ऋतिक का एग्जाम्पल लिया था फीचर्स के लिए, अब यहाँ आप मान लीजिए ऋतिक का ही चलो एग्जाम्पल ले लेते हैं। अब ऋतिक के सिद्धांत क्या होंगे, फीचर्स क्या होंगे, और सॉरी प्रिंसिपल्स क्या होंगे? प्रिंसिपल ये हो सकते हैं कि वो झूठ ना बोलता हो, वो लोगों से सही तरीके से बात करता हो, तो ये क्या हो गया, ये उसके फीचर्स हो, सॉरी प्रिंसिपल्स हो गए। ठीक है, फीचर्स हमने पहले पढ़े थे, अब हम प्रिंसिपल्स पढ़ रहे हैं। प्रिंसिपल का हिंदी मीनिंग क्या होता है? सिद्धांत। ठीक है, हमारे सिद्धांत क्या हैं, Auditing के सिद्धांत क्या हैं? तो Auditing के कुछ सिद्धांत हैं जिसकी वजह से Auditing की रिलायबिलिटी बढ़ती है, भरोसा बढ़ता है उस पर। ऑडिट के सिद्धांतों को मद्देनज़र रखते हुए ऑडिट किया जाए तो उस पर भरोसा ज़्यादा होगा, वो हम समझेंगे आगे। जैसे अच्छा हाँ, इसमें एक चीज़ और जान लो, अभी जो भी हम छः पॉइंट यहाँ पढ़ेंगे, वैसे ऑडिट के बहुत सारे सिद्धांत हैं, पंद्रह सत्रह सिद्धांत है यानी प्रिंसिपल्स हैं, बट हम यहाँ पे जो पढ़ रहे हैं हमारी बुक में है छः पॉइंट है, हम वो छः प्रिंसिपल्स ही पढ़ेंगे जो कि इंटरनेशनल स्टैंडर्डाइजेशनल ऑर्गेनाइजेशन ने बताए हैं, आईएसओ। क्या? इंटरनेशनल स्टैंडर्डाइजेशन जेशनल ऑर्गेनाइजेशन। ठीक है, पहला इंटेग्रिटी। इंटेग्रिटी का मतलब क्या होता है? सोचो सोचो। इंटेग्रिटी का मतलब होता है ईमानदारी और भरोसा।
यानी ऑडिट ईमानदारी से होना चाहिए और भरोसेमंद होना चाहिए, ठीक है, इतना ही मतलब है इसका। लेकिन अब हमें जानना कैसे है, लिखना कैसे है, वो देख लीजिए। ऐसा नहीं है कि <coughs> ऑडिट बिना जिम्मेदारी के आप कहीं से भी ईमानदारी से ना करो। सेल्स चेक करनी है, आपने दो चीज़ छोड़ी दी चेक करना, आपके पास टाइम नहीं था, आपने दस की जगह बीस ऑडिट उठा रखे हैं, है ना, काम बहुत ज़्यादा उठा रखा है, आपके पास टीम है नहीं, और आपने क्या करा, आपने कुछ चीज़ें बीच में छोड़ दी, कुछ चीज़ें गलत कर दी, तो ऐसा नहीं करना, ठीक है। तो इसमें क्या देखा है, integrity is the foundation of auditing. ये एक फाउंडेशन है, बेस है Auditing का सबसे बड़ा, क्योंकि देखो किसी भी चीज़ का काम करने से पहले वो काम भरोसेमंद होना चाहिए और ईमानदारी से होना चाहिए। तो वही यहाँ पे बताया हुआ है। अब यहाँ पे आपको क्या चीज़ें ध्यान रखनी है, honest, diligent and responsible person. Auditing, auditor ऐसा होना चाहिए जो कि ऑनेस्ट हो, डेलीजेंट हो, रिस्पॉन्सिबल हो। ऑनेस्ट मतलब तो आपका पता ही है, ईमानदार। अब डेलीजेंट का मतलब क्या होता है? डेलीजेंट का मतलब ये होता है कि आ, आप कह लो केयरफुली, केयरफुल होके ऑडिट करना, ठीक है। यहाँ पे लिख लो, आपको कल को ध्यान रहेगा। केयरफुल लिखना नहीं है आपको, ठीक है। आ, उसके बाद आता है रिस्पॉन्सिबल पर्सन। ऑडिटर रिस्पॉन्सिबल होना चाहिए ऑडिटर के, ऑडिट के लिए। ऐसा नहीं है कि आ, उसने दो काम कर लिए, सेल्स चेक कर लिया, लोन लोन चेक कर लिया और बोल दिया कि ये तो मेरा काम ही नहीं था चेक करना। नहीं, ऑडिटर का काम है सारी चीज़ों को, जो भी सब्जेक्ट मैटर है उसको चेक करके अपना ओपिनियन देना, ठीक है। तो इसमें कोई बहुत बड़ी चीज़ नहीं थी, आपको ये चीज़ ध्यान रखनी है, ये चीज़ ध्यान रखनी है, ठीक है। अब इसी को ही, ऐसे डेफिनेशन को देखो बुलेट्स में दे दिया है, ठीक है। आपकी जो बुक मैंने रेफर की थी उसमें ऐसा दे रखा है कुछ चीज़ों में, ऑनेस्टी, डेलिजेंस, रिस्पॉन्सिबिलिटी। देखो यही चीज़ यहीं पे ही है, इसी को घुमा फिरा के इसने यहाँ दे दिया है कि observe, comply with applicable legal requirement. Applicable legal requirement जो हमने पढ़ा था ना, F R F, F R F requirement, यानी कंपनीज एक्ट में आता है तो कंपनीज एक्ट के अकॉर्डिंग, बैंकिंग के ऑडिट कर रहे हैं तो बैंकिंग एक्ट के अकॉर्डिंग, ठीक है, ये वो चीज़ें दे रखी हैं। अब क्या है, जो कि डिमॉन्स्ट्रेट करे कंपिटेंस वाइल परफॉर्मिंग ऑडिट। अब देखो ये आप कंपिटेंस समझो, यहाँ पे कंपिटेंस क्या होता है। कंपिटेंस ये होता है कि जो भी बंदा, जो भी पर्सन ऑडिट कर रहा है, क्या वो कंपिटेंट है, क्या उसकी क्वालिफिकेशन वो है कि वो ऑडिट कर सके। तो ऑडिटर की क्वालिफिकेशन क्या होती है ऑडिट करने की, वो सीए होना चाहिए, तो क्या वो कॉम्पिटेंट है करने के लिए? प्लस उसमें नॉलेज होनी चाहिए, स्किल्स होने चाहिए, ठीक है, उसके पास एक्सपीरियंस होना चाहिए, उसने काम पहले किया होना चाहिए, ठीक है, तभी वो कॉम्पिटेंट होगा, उसने अच्छे से पढ़ाई की होनी चाहिए। इस तो यही दे रखा है कि ऑडिटर जो है ना वो ऐसा होना चाहिए कि ये, आ, कि ऑडिट प्रोसेस में उसको सारी चीज़ें पता हो, एक्सपीरियंस हो और स्किल्स हो उसमें वो करने की। नेक्स्ट है रिमेन फेयर एंड अनबायस्ड। ये बताने की ज़रूरत नहीं है, ऑडिट में फेयरनेस होने चाहिए, अनबायसनेस होने चाहिए। अनबायस का मतलब क्या होता है? अनबायस आगे भी आएगा आपका वर्ड। अनबायस होना चाहिए, होना होता है आ, बिना किसी के दबाव के, बिना किसी के, चाहे वो दबाव फैमिलियर ही क्यों ना हो। मान लो आप अपने दोस्त की कंपनी का ऑडिट कर रहे हो, ठीक है, तो कहीं ना कहीं आप उसमें बायस हो जाएंगे कि ये तो यार मेरे दोस्त की कंपनी है, इसमें चलो इसने कुछ गलतियां की हैं तो हम इसको अवॉइड कर दें। ऐसा नहीं करना, अनबायस रहना है, ठीक है, इंडिपेंडेंट रहना है, अनबायस रहना है। Use judgement based skills during an audit, ये इसी पॉइंट से कहीं ना कहीं रिलेट करता है। जब ऑडिटर को एक्सपीरियंस होगा, वो पढ़ा लिखा उतना, ऑफकोर्स सीए ने पढ़ाई लिखाई तो की ही है, उसे तो अकाउंटिंग, टैक्सेशन, इन सब की नॉलेज तो होती है, तो वो अपनी बीच बीच में जजमेंट और अपने स्किल्स भी यूज़ करेगा कि इस चीज़ में ऐसे गड़बड़ी हो सकती है, यहाँ पे छोटी चीज़ ऐसे भी गड़बड़ी हो सकती है, तो मुझे ये भी चीज़ चेक कर लेनी चाहिए, ठीक है। ऐसा नहीं है कि जो चीज़ सामने से दिख रही है आपने बिल्कुल हंड्रेड परसेंट उसी पे भरोसा कर लिया। अगर बिल आपके पास है और बिल को देखते ही भरोसा कर लिया कि यार अच्छा इसमें तो सब ठीक है, पार्टी का नाम भी आ रहा है, ये भी आ रहा है, अमाउंट भी आ रहा है, जीएसटी भी आ रहा है, नहीं, आपको ये भी देखना कि कहीं इसमें बिल में तो कुछ गड़बड़ी नहीं है। अब पार्टी का नाम तो देखो आ रहा है एबीसी लिमिटेड, लेकिन पैन नंबर जो है, पैन नंबर तो मुझे किसी फर्म का लग रहा है, ठीक है। तो वो अपने एक्सपीरियंस, अपनी जजमेंट, अपनी स्किल्स, ठीक है, उसमें कि उसने कैसे कैसे काम किया है, पहले एक्सपीरियंस कितना है, उसने कितनी गलतियां पहले ढूंढी होंगी, उसके बेस पे वो Auditing करेगा। तो ये हो गया इंटेग्रिटी। अब इंटेग्रिटी में दोबारा बता देता हूँ, ऑनेस्ट, डिलीजेंस, रिस्पॉन्सिबल, ठीक है। इसका शॉर्ट फॉर्म लिख सकते हो H D R, honest, हाँ sorry, H D R, honest, diligent, responsible, ठीक है। ये याद रखने के लिए आप पॉइंट लिख सकते हो। दूसरा है फेयर प्रेजेंटेशन।
अब आपने ऑडिट तो कर दिया, तो उसको आपको प्रेजेंट भी तो करना है, अपनी ऑडिट रिपोर्ट में लिखना भी तो है। ऑडिट करने के बाद ऑडिट रिपोर्ट बनती है ना लास्ट में, जिसे हम बोलते हैं इंडिपेंडेंट ऑडिटर्स रिपोर्ट्स, ठीक है। तो उसे रिपोर्ट भी करना है, वो उसमें फेयरली प्रेजेंट करना है, यानी अच्छे से ढंग से प्रेजेंट करना है। जो भी फॉर्मेट होता है, जो भी इंस्टीट्यूट के हिसाब से, यानी आईसीएआई के हिसाब से फॉर्मेट्स दे रखे हैं, तरीका बता रखा है कि पहले नाम लिखना है कंपनी का, किस चीज़ के लिए ऑडिट कर रहे हो, ठीक है, टाइटल क्या है, फिर कंपनी का नाम, फिर आपने क्या ढूंढा उसमें से, क्या क्या चेक किया, पूरा फॉर्मेट होता है, ठीक है। एक फेयरली सब कुछ दे रखा है तरीके से, हर चीज़ तरीके से करनी है, ठीक है। ऐसा नहीं है कि आप हवा में कर दो। तो ये भी इजी पॉइंट ही है। आज की क्लास में भी जो भी हम मोस्टली पॉइंट्स पढ़ेंगे वो बहुत ईजी टू अंडरस्टैंड भी हैं और ईजी टू रिमेंबर भी हैं, तो इसीलिए भी आज की क्लास थोड़ी सी फास्ट आपको लग सकती है। अब देखो पढ़ लेते हैं एक बार इसको। Presentation of financial statement is deemed to be fair when it confirms the propriety, adequate disclosure, audit and audit obligation. Deemed to be मतलब मानी जाएगी। कब फेयर मानी जाएगी? जब ऑडिट रिपोर्ट यानी फाइनेंशियल प्रेजेंटेशन को आप रिपोर्ट समझ लो, ठीक है। जब रिपोर्ट क्या कंफर्म करे? प्रोप्राइटी। प्रोप्राइटी मतलब ऑनरशिप ले रहा है वो ऑडिटर, एक ऑनरशिप ले रहा है कि हाँ मैंने इसको ढंग से अच्छे से चेक किया, मैं खुद बोल रहा हूँ कि हाँ मैंने अच्छे से चेक किया है। एडिकेट डिस्क्लोजर, जितनी ज़रूरत है उतना डिस्क्लोजर करे वो। डिस्क्लोजर आपने शायद अकाउंटिंग में पढ़ा होगा, नहीं पढ़ा तो बता देता हूँ। डिस्क्लोजर मतलब जब ऑडिट रिपोर्ट बनती है तो हम छोटे छोटे चीज़ें भी डिस्क्लोज करते हैं। अकाउंट्स तो बने हुए हैं, profit and loss account, balance sheet, ये तो बने हुए हैं, लेकिन हम उसमें अगर कोई गड़बड़ी होती है या कुछ चीज़ें हमें मेंशन करनी होती है तो वो हम डिस्क्लोज कर देते हैं, पॉइंट लिख देते हैं वहाँ पे ऑडिट रिपोर्ट में कि मान लीजिए अकॉर्डिंग टू अस, हमने यहाँ पे एक पॉइंट लिख दिया, ओपिनियन में ही एक पॉइंट लिख दिया, according to us we found that the fix assets purchased on this and this date is not recorded in the books of account. ठीक है, कुछ भी हमें पॉइंट ऐसा लगता है तो हम यहाँ पे डिस्क्लोज कर देते हैं, बता देते हैं ऑडिट रिपोर्ट में। एंड ऑडिट ऑब्लिगेशन, जो भी सारी ऑडिट की ऑब्लिगेशंस हैं, जिस भी तरीके से ऑडिट करना चाहिए वो हम करेंगे। आगे क्या है, the statements are drawn up in conformity with the accounting standards applicable law. आगे है adequate disclosure with reference to the requirement of investor and stakeholder. Sir पूरी तरह समझ में नहीं आया। देखो ऑडिट फेयर प्रेजेंटेशन में जैसे मैंने अभी आपको पीछे क्या बताया कि एप्लीकेबल लॉज कंपनीज एक्ट के अकॉर्डिंग क्या चीज़ें हैं, हमने क्या वो चीज़ें ध्यान में रखी हैं, ठीक है। कंपनीज एक्ट कहता है कि किसी चीज़ को ऐसे दिखाओ और इनकम टैक्स कहता है किसी चीज़ को ऐसे दिखाओ, ठीक है। तो जैसे फिक्स एसेट्स में कंपनीज एक्ट के हिसाब से डेप्रिसिएशन के रेट अलग हैं, ठीक है, और इनकम टैक्स के हिसाब से डेप्रिसिएशन के रेट अलग हैं। तो अगर हम ऑडिट कर रहे हैं स्टैट्यूटरी ऑडिट यानी कंपनीज एक्ट के हिसाब से ऑडिट, तो हम क्या कौन सा रेट देखेंगे? ऑफ कोर्स जो कंपनीज एक्ट के हिसाब से रेट दिए हुए हैं, है ना, वो डेप्रिसिएशन के रेट दिए होते हैं, और इनकम टैक्स में भी रेट दिए होते हैं। आपने आपको इनकम टैक्स का तो ध्यान होगा लेकिन कंपनीज एक्ट का नहीं पता होगा आपको रेट। कंपनीज एक्ट में भी आइटम वाइज रेट्स दिए हुए हैं डेप्रिसिएशन लगाने के, ठीक है, जो कि बड़ी बड़ी कंपनियां होती हैं वो करती हैं ऐसा फॉलो, वो करना भी पड़ता है उनको, और नहीं तो वो ऑडिट में पकड़ा जाता है, ठीक है। और एडिकेट डिस्क्लोजर हमने यही पढ़ लिया, मतलब जितना ज़रूरी है उतना डिस्क्लोजर दिया जाए जाना चाहिए, ताकि जो इन्वेस्टमर के इन्वेस्टर के रिक्वायरमेंट है और अदर स्टेक होल्डर के रिक्वायरमेंट है उनकी रिक्वायरमेंट रिक्वायरमेंट भी फुलफिल हो, यानी उनको जो जानकारी चाहिए वो जानकारी भी उनको मिल जाए, ठीक है। अब इसी चीज़ को यहाँ पे इन्होंने पॉइंट में लिख दिया, ऑडिट की फाइंडिंग होनी चाहिए, conclusion, report truthfully, accuracy reflect in audit activity. मतलब Auditing में क्या क्या चीज़ें होनी चाहिए, ऑडिट के फाइंडिंग कि हमने क्या क्या चीज़ें ढूंढी ऑडिट के दौरान, क्या क्या चीज़ें हमने फाइंड आउट की, ये चीज़ हमने निकाली यार, इसमें ये गलती हमने निकाल दी। फाइंडिंग, कंक्लूजन्स, अब कंक्लूजन है मतलब फाइंडिंग करके हमने क्या क्या अपना ओपिनियन दिया कि ये चीज़ सही है या गलत है, सही गलत का मतलब कंक्लूजन दिया। Report truthfully, truthfully and accurately reflect, जो भी ऑडिट रिपोर्ट हम लास्ट में बनाएंगे वो ट्रू एंड फेयर व्यू से बनाते हैं हम, ये आपको पता ही है, तो हमारी रिपोर्ट भी उसी हिसाब से ट्रू एंड फेयरली रिप्रेजेंट होनी चाहिए। यानी जो हमारी रिपोर्ट है, जो हम बनाते हैं रिपोर्ट, मैं आपको दिखा भी दूंगा किसी नेक्स्ट सेशन में या तो उससे नेक्स्ट सेशन में, नेक्स्ट क्लास में हम एक ऑडिट रिपोर्ट का फॉर्मेट देख लेंगे, ताकि आपको दिमाग में समझ में आ जाए कि ऑडिट रिपोर्ट में बनता कैसे है। मोटा मोटा पैराग्राफ, हंड्रेड परसेंट ऑडिट रिपोर्ट नहीं, जो आपको समझना है वो वाला point. Report any significant obstacle encountered in the audit. क्या बोल रहा है, वो चीज भी रिपोर्ट करो जो सिग्निफिकेंट ऑब्स्टेकल रहे हैं, जो बाधाएं आई हैं, बहुत बड़ी बड़ी बाधाएं आई हैं, सिग्निफिकेंट, छोटी मोटी बाधाएं नहीं, बहुत बड़ी बड़ी बाधाएं आई हैं। मान लीजिए आपको ऑब्स्टेकल का मतलब बाधाएं कह लो, बैरियर कह लो, बैरियर्स या फिर बाधाएं, ठीक है। कौन कौन से बैरियर्स आपको आए हैं। मान लो मैनेजमेंट ने आपको बोल दिया कि भैया ऐसा है, आप ना एसेट का रजिस्टर चेक मत करो, मैं आपको एसेट चेक ही नहीं करने दूंगा, हम आपको फैक्ट्री में नहीं घुसने देंगे, फैक्ट्री में घुस के आप मशीनरी चेक मत करो, ठीक है। तो ये बड़ी बाधा है, तो ये आप अपनी ऑडिट रिपोर्ट में लिख दो कि देखो जी हमको ना मैनेजमेंट ने क्या किया, हमको मशीनरी चेक नहीं करने दी जी। तो ये बड़ी चीज़ है ना, छोटी चीज़ तो नहीं है। मान लो किसी एक चाय का बिल नहीं मिला आपको, बीस रुपए की चाय का बिल नहीं मिला आपको उनके एक्सपेंस के रजिस्टर में, तो ये तो छोटी मोटी बात है। तो जो सिग्निफिकेंट ऑब्स्टेकल्स हों, सिग्निफिकेंट यानी बड़े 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 जो दिक्कतें आई हैं वो आपको ध्यान में रखने हैं, मतलब वो आपको रिपोर्ट में मेंशन करने हैं। Report any unresolved diverging diverging opinions between the management and audit team. अब मान लो क्या बोला इसने कि आपने कोई फाइंडिंग निकाली, कोई गलती निकाली, ठीक है, अब आपने मैनेजमेंट को भेज दी। हमने पढ़ा था ना कि पहले हम ऑडिट करेंगे, फिर वो पॉइंट आगे भेजेंगे, फिर उस पर पूछेंगे कि sir management board of director आप ये बताइए कि ये चीज़ सही है या नहीं। तो वो रिप्लाई करेगा कि हाँ ये जो सर सही है और आपने आपने इसमें से ये गलतियाँ ढूंढी हैं, ये चीज़ सही है, ये चीज़ गलत है, ठीक है। <clears throat> अब कुछ मैटर्स ऐसे भी रह जाएंगे कि आप बोल रहे हो कि नहीं सर आपने गलत किया है और मैनेजमेंट बोल रहा है कि नहीं सर हमने तो सही किया है। तो ऐसी अगर कुछ गलतियां हैं, कुछ ऐसे पॉइंट्स हैं, तो वो भी अलग से रिपोर्ट करो आप। ये सब चीज़ें करोगे तभी ये माना जाएगा कि आपने फेयरली प्रेजेंट किया है अपना ऑडिट रिपोर्ट, ठीक है। Next point, due professional care. अब देखो due professional care, professional care, auditor क्या होता है? प्रोफेशनल होता है ना, पढ़ा लिखा होता है, सीए की डिग्री होती है उसके पास, उसने काम किया होता है, एक्सपीरियंस होता है, उसने उसकी जो ट्रेनिंग होती है उसमें उसने काम किया होता है। तो उसको वो सारे जो स्किल्स हैं, जो अपने जो प्रोफेशनली उसने सीखा है, समझा है, जाना है, वो सब यूज़ किया होना चाहिए अपने ऑडिट के काम में, ठीक है। ये नहीं उसने कोई चीज़ हवा में छोड़ दी, नहीं, वो सब वो यूज़ करेगा, सारी अपनी क्वालिफिकेशन लगाएगा, जो भी उसने अकाउंटिंग में सीखा है, जो भी उसने टैक्स में सीखा है, वो सब जानकारी वो अपने Auditing में लगाएगा, लगाना चाहिए, तभी वो एक प्रिंसिपल का पार्ट बनेगा। जैसे इसमें क्या लिखा देखो, Auditor is expected to sound judgement, expected to use sound judgement, exercise due audit care, undertaking the audit assignment and assignment. The auditor requires specialized skills, competence which are acquired through the combination of his education, technical knowledge, experience and professional judgment. देखो इसने यही बोला इस पैराग्राफ में कि ऑडिट के टाइम पे वो केयरफुल रहेगा, अपने स्किल्स, प्रोफेशनल जजमेंट लगाएगा। जैसे एज ए ऑडिटर बहुत सी चीज़ें उसे पता होती है कि यार ये चीज़ में ना लोगों को तो लग रहा है कि ये इस चीज़ सही कर रहा है, लेकिन एक ऑडिटर को पता होता है कि यहाँ पे ना मैंने एक बार बहुत पहले ऑडिट किया था तो उसमें ना ये चीज़ें ना गलत थी, क्योंकि वो उसकी जजमेंट पता है ना उसको। अब जैसे मैकेनिक को पता है कि वो रेस देते ही बता सकता है कि यहाँ पे गलती हो सकती है, इंजन में गलती है, फ्यूल टैंक में इशू है, या फिर वायर में इशू है, या फिर ब्रेक में इशू है, वो बता देगा, थोड़ा सा ऊपर ऊपर देख के बता देगा वो, ठीक है। तो ऑडिटर में भी वो क्वालिटी होनी चाहिए कि वो अपनी सारे स्किल्स वगैरह यूज़ करके चीज़ों को तुरंत फाइंड आउट कर पाए, ठीक है। तो यहाँ पे अगर आपको ध्यान रखना है तो आप मैकेनिक का एग्जाम्पल अपने दिमाग में रख लेना। चलो आगे देखते हैं इसमें क्या लिखा है। Auditor is not suppose to look absolute proof, absolute proof in support of assertion. He has to be contented with what is called sufficient audit, uh, sufficient appropriate proof, due care, care various due care, uh, sorry, due care varies according to the importance of assignment or assignment auditor undertakes. So an auditor is required to. Sir ये क्या बोल दिया इसने, समझ में नहीं आया है ना। चलो हम किस लिए हैं यार, हम समझाने के लिए तो हैं, क्यों परेशान हो रहे हो। Auditor is not suppose to look for absolute proof. Auditor को जरूरी नहीं है कि वो हंड्रेड परसेंट का प्रूफ चाहिए उसे, ठीक है। एब्सोल्यूट मतलब बिल्कुल ही पक्का सबूत, बिल्कुल ही पक्का प्रूफ, ठीक है, कि उसी के सामने गाड़ी आ रही, उसी के सामने मशीन लेके आ रहा है, उसी के सामने बिल बना, उसी के सामने सब कुछ हुआ। नहीं, ज़रूरी नहीं है, इतना भी हैवी प्रूफ नहीं चाहिए। वो बिल देखेगा, मशीन देखेगा, मान लो मशीन खरीदी है तो मशीन का बिल देख लेगा, उसमें छोटी मोटी चीज़ें जो सेलर के डिटेल है वो, PAN number, GST number, amount और मशीन देख लेगा, इतना उसके लिए बहुत है, ठीक है। इससे ज़्यादा ये नहीं है कि वो कैसे कैसे आई, कौन कौन लाया उसको, इतना जानने की ज़रूरत नहीं है, एब्सोल्यूट प्रूफ जानने की ज़रूरत नहीं है। ये वर्ड अभी याद रखना, ये मैं आगे और डिटेल में पढ़ाऊँगा, आगे एक पॉइंट में आएगा तो हम थोड़ा सा और डिटेल में पढ़ें, पढ़ लें, पढ़ लेंगे इसको, टेंशन ना लो। दूसरी चीज़ ने क्या बोली है, सफिशिएंट एंड अप्रोप्रिएट प्रूफ। देखो एब्सोल्यूट प्रूफ नहीं चाहिए, कौन सा प्रूफ चाहिए, सफिशिएंट, जितना ज़रूरी है उतना प्रूफ बहुत है हमारे लिए। हंड्रेड परसेंट एब्सोल्यूट प्रूफ नहीं चाहिए, जितना ज़रूरी है उतना बहुत है हमारे लिए। देखो यहाँ पे आपको थोड़ा सा अजीब लग रहा होगा, मैं एक चीज़ समझा देता हूँ।
ऑडिट कभी भी हंड्रेड परसेंट गारंटी नहीं देता कि हंड्रेड परसेंट ये कंपनी सही काम कर रही है, हंड्रेड परसेंट। हो सकता है क्वेश्चन भी बन जाए आपका कि ऑडिट क्या हंड्रेड परसेंट गारंटी देता है एक्यूरेसी की, accuracy of books of accounts की, तो वहाँ आपका आंसर क्या होगा, no. Audit does not give hundred percent accuracy proof of the examination of financial statement of an organization. It is only based on sufficient appropriate audit evidence. आपको ऐसे करके लिखना है, यानी हंड्रेड परसेंट कभी ऑडिटर या फिर ऑडिट प्रूफ नहीं करता है कि सब कुछ ठीक है या नहीं, ठीक है। तो उसीलिए उसी तर्ज पे ये चीज़ बताई हुई है, एब्सोल्यूट प्रूफ नहीं चाहिए, सफिशिएंट है तो कुछ चीज़ें तो वो भी बहुत है हमारे लिए। हमने सेल्स का रजिस्टर चेक कर लिया, ठीक है, और देख लिया पेमेंट गई है, इतना भी बहुत है हमारे लिए। बहुत ही ज़्यादा एक एक चीज़ को हम मान लो किसी कोई कंपनी है, ठीक है, वो हज़ार ट्रांजैक्शन करती है दिन की, किसका ये? ठीक, चलो हम क्या समझ रहे थे कि हमें सिर्फ सफिशिएंट अप्रोप्रिएट प्रूफ हो वो भी बहुत है, हमें हंड्रेड परसेंट प्रूफ की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। नेक्स्ट लाइन में उसने क्या बोला है, ड्यू केयर, जो हमने ड्यू ऊपर पढ़ा था ना कि प्रोफेशनल उसका स्किल होनी चाहिए, कॉम्पिटेंट होना चाहिए। कॉम्पिटेंट मतलब उसकी वो क्वालिफिकेशन होनी चाहिए, जैसे सीए ही कर सकता है ऑडिट। क्वालिफिकेशन क्या होती है ऑडिट करने के लिए, कि वो सीए होना चाहिए, ठीक है। जैसे सीएमए भी होता है, सी डब्ल्यू सी एस भी होती है, हर अलग चीज़ के अलग अलग ऑडिटर होते हैं, ये कभी और बता दूंगा जब मौका आएगा, ठीक है। प्रोफेशनल ड्यू केयर करना चाहिए उसको ऑडिट करते समय, अपनी जजमेंट लगानी चाहिए, बस इतना ही है इसमें। अब देखो इसमें इन्होंने क्या करा है, दो बुलेट्स पॉइंट्स एक्सट्रैक्ट करके दे दिए हैं इसी में से निकाल के कि audit exercise due care based on importance of audit assignment.
जो आपको सब्जेक्ट मैटर मिला है, सब्जेक्ट मैटर पढ़ा था ना हमने फीचर्स में, जिस चीज़ के लिए, जिस चीज़ का आपको ऑडिट मिला है उसे हिसाब से आपको ध्यान रखना है कि आपको ऑडिट के कितने हद तक घुस के प्रूफ निकालने हैं। ये बोला इस लाइन में। अब देखो इस लाइन से पता चल रहा है, exercise due care based on importance of audit assignment. Due care उतना ही अपने स्किल्स और जजमेंट वो लगाओ जितना वो असाइनमेंट जरूरी है, ठीक है। किसी छोटी चीज़ का ऑडिट दे रखा है, अब उसमें आप ज़बरदस्ती का उसमें घुसे जा रहे हो, जिसमें दो दिन लग रहे हैं उसमें आप ज़बरदस्ती पचास दिन लगा रहे हो, तो ऐसा भी नहीं करना है। बस इस पॉइंट का ये मतलब है, make reason judgement in all audit situation. Judgement हम पढ़ ही चुके हैं, ये देखो वही चीज़ ने यहाँ बोली है, अपनी एक रीजनेबल जजमेंट लगाओ, लगी होनी चाहिए ऑडिटर की। रीजनेबल जजमेंट सर क्या होता है, मतलब जैसे मैंने वो एग्जांपल दिया था ना, मान लो सीए को पता है कि लोग ना जैसे आ, अपना कंस्ट्रक्शन वाला जो इंडस्ट्री है, बिल्डिंगें बनती है ना, तो कंस्ट्रक्शन का के काम में क्या होता है ना दोस्तों, कैश बहुत यूज़ होता है, कैश का काम ज़्यादा होता है, लेबर को कैश देना होता है, जो रोडी बदरपुर होता है, सीमेंट होता है, वो कैश में ज़्यादातर आता है। तो इस धंधे में कैश बहुत होता है, कैश का काम ज़्यादा होता है। तो जब मान लो ऑडिटर ऑडिट करेगा तो उसे पता है कि इस धंधे में कैश का काम ना बहुत ज़्यादा होता है, तो मुझे कैश पर ज़्यादा ध्यान देना है। तो वही इसने बोला है, make reason judgement in all audit assignment. तो जो भी असाइनमेंट मिलेगा ना उसके बेस पे रीजनेबल, रीजनेबली आपको जज करके बताना है कि भैया इस इंडस्ट्री में ना यहाँ ज़्यादा चीज़ें ध्यान देनी है मुझे, तो यहाँ ज़्यादा ध्यान दो, किसी और काम में किसी और चीज़ पे ज़्यादा ध्यान देना है, ठीक है। तो ये इतना ही है। इसमें मेन आपको ओवरऑल क्या ध्यान रखना है कि प्रोफेशनल ड्यू केयर, यानी जो भी प्रोफेशनल है, जो भी सीए है, जो भी ऑडिटर है, वो अपने स्किल्स जो उसने पढ़ा लिखा है, जो उसके पास डिग्री है, जो उसका एक्सपीरियंस है, वो सब लगा के उसे काम करना है। Next point, confidentiality. Confidentiality, secrecy, ठीक है। ये नहीं है कि मैंने अपने दोस्त की बात आपको बताई, आपने क्या किया, मैंने आपको बोला कि भाई बताना मत किसी को। होता है ना हमारे दोस्तों में क्या होता है कि हम एक दोस्त से डिस्कस करते हैं कि भाई ये वाली बात ना उसको मत बताइयो, ठीक है, वो क्या करते हैं, वो उसको बता देता है, दूसरा तीसरा चौथे को बता देता है, चौथा पांचवे का, और सब कुछ नमक मसाला मिला के बता देते हैं। नहीं, यहाँ पे आपको नहीं करना है ऐसा। ऑडिटर ने जो भी चेक किया है books of account, financial statement, जो भी चीज़ें चेक की हैं ड्यूरिंग ऑडिट, अपने ऑडिट करने के समय पर जो भी चीज़ें चेक की हैं, देखी हैं, ढूंढी हैं कंपनी में से, उसमें से उसे कुछ भी चीज़ मिला है वो किसी को नहीं बताएगा। ये नहीं है उसने आपके कंपटीटर को बता दिया। ठीक है, आप जोमेटो का ऑडिट कर रहे हो, आप जोमेटो का ऑडिट कर रहे हो और आपको पता चला कि यार जोमेटो में ना ये दो, जोमेटो में ना मान लो ना ये क्या करते हैं अपनी एप्लीकेशन में ना इन्होंने दो चीज़ ऐसे डाल रखी हैं जिसकी वजह से ना ये लोग आ, बहुत ज़्यादा प्रॉफिट कर रहे हैं। आप क्या कहे, आप तो सीए हो, आप तो ऑडिटर हो, आपने क्या किया, आप चले गए स्विगी के पास। स्विगी आपने क्या कहा कि सर आप क्या काम करो ना, ये लोग ना ये दो चीज़ करते हैं इसलिए इनकी सेल बहुत ज़्यादा हो रही है, तो आप भी क्या करो कि ना अपने ऑर्गेनाइजेशन में ये चीज़ आप भी स्टार्ट कर दो। क्या करता है, जैसे एक एग्जांपल ले लेते हैं समझने के लिए। जोमेटो जो लोग ऑर्डर करते होंगे उनको पता होगा <clears throat> Zomato क्या करता है, त्यौहार वगैरह पे या फिर वैसे ही दो तीन दिन में ऊपर ना नोटिफिकेशन देता है, एक शेर व शायरी में बोलता है कि आज तो मीठा खाने का हो जाए कुछ, ये तो शाम हो गई, चलो कुछ जलेबी हो जाए, ऐसा ना जोमेटो के नोटिफिकेशंस आती हैं। तो इसने क्या करा, इसने जाके उसको बता दिया स्विगी वाले को, ऑडिटर ने। ठीक है, तो ये चीज़ नहीं करना, कॉन्फिडेंशियल रखनी है चीज़ें। आपने मूवीज़ में देखी है ना कई बार, जो आपने वो वॉर वाली मूवी देखी होंगी है ना, डिफेंस की मूवी देखी होंगी, फौजियों वाली, उसमें क्या होता है, कॉन्फिडेंशियल डॉक्यूमेंट होता है, उसी डॉक्यूमेंट के पीछे लड़ाइयाँ हो जाती हैं, बहुत सी मूवीज़ में होता है ना। तो कॉन्फिडेंशियल रखना है ऑडिटर को, ऐसा नहीं है किसी को डिस्क्लोज नहीं करना है, बट एक चीज़ पर डिस्क्लोज कर सकते हो आप, जहां आपको बोला हो डिस्क्लोज करने को, जहां आपको गवर्नमेंट ने बोला हो या फिर किसी एक्ट में लिखा हो कि हाँ अगर कोई गलती है तो आप बताइए। ठीक है, अब यही सारी बातें इसमें लिखी हैं, चलो पढ़ते हैं। Every organisation has right to protect and secure its information. हर एक ऑर्गेनाइजेशन को अपने इंफॉर्मेशन प्रोटेक्ट करने का राइट है। ऐसा नहीं है कि आ, कोई भी उसकी जानकारी किसी को भी दे देगा। जैसा होता है ना, मानहानि का दावा लग जाता है, किसी की इन्फॉर्मेशन किसी और को दे दी। ठीक है, to prevent other parties from using information to gain unfair advantages. मतलब अपना राइट, राइट ये है किसी भी ऑर्गेनाइजेशन का, वो अपनी इन्फॉर्मेशन को कॉन्फिडेंशियल रखे किसी तीसरे से बचा के रखने के लिए।
कि उसकी वजह से उस तीसरे को कुछ फ़ायदा ना हो जाए। ठीक है, चलो अब आता है main point. Auditor should be, auditor should respect the confidentiality of information acquired. जो भी उसने इंफॉर्मेशन उसे मिली है ऑडिट के दौरान, अपने वर्क के दौरान, और वो डिस्क्लोज ना करे, यानी किसी दूसरे को ना बताए, ठीक है, किसी तीसरे को ना बताए। देखो लिखा है ना अनलेस, अब यहाँ से आता अलग चीज़ स्टार्ट, जो मैंने आपको बताई थी ना, ये वाला चलेगा। Unless there is legal professional duty to disclose, तब तक नहीं बताएगा जब तक कोई लीगल ड्यूटी नहीं है उसकी। मान लो कंपनीज एक्ट में कहीं कहीं पे ऐसा लिखा हुआ है कि ये अगर गलती है तो आप हमें अलग से बताओ, ठीक है। कहीं इनकम टैक्स एक्ट में भी बहुत जगह ऐसा लिखा हुआ है कि अगर कंपनी ने ये गलतियां की हैं तो ये हमें आप डिस्क्लोज करो, हमें बताओ। ऐसा अगर कहीं लिखा हुआ है स्पेसिफिकली किसी एक्ट में, तभी आपको बतानी है वो इन्फॉर्मेशन, अदरवाइज किसी को और नहीं बताना, ठीक है। ऑडिटर अपनी चीज़ें, अपनी फाइंडिंग किसी को भी नहीं बताएगा। नेक्स्ट है इंडिपेंडेंस। इंडिपेंडेंस वर्ड हम Auditing की डेफिनेशन में ही पढ़ चुके हैं कि ऑडिटर इंडिपेंडेंट होना चाहिए, इम्पार्शियल होना चाहिए, किसी के बहकावे में, किसी के आ, दोस्ती यारी में, ये नहीं कि आपने कोई चीज़ें छोड़ दी, गलत कर दी, नहीं। ऑडिटर इंडिपेंडेंट होना चाहिए, बेस्ड ऑन ऑडिट, जो भी उसने चीज़ें सर्च की हैं, ढूंढी हैं, एग्जामिनेशन की हैं, सही गलत चीज़ें देखी हैं, उसी को वो बताएगा एज it is. उसमें कोई वो आ, किसी के आ, दबाव में आकर गलत नहीं करेगा। तो ऑडिटर should be independent, वो अपने डिसीजन खुद ले सके, ऐसा होना चाहिए ऑडिट। अब पढ़ते हैं इसमें क्या है। Independence is the basis of impartiality, ठीक है, बेसिस ऑफ इम्पार्शियलिटी, पार्शियलिटी नहीं, इम्पार्शियल नहीं होना चाहिए, ठीक है। And objectivity of audit conclusion, and auditor should be free from bias. देखो बायस वर्ड आ गया ना, हमने बायस वर्ड इसमें भी पढ़ा था, किसमें पढ़ा था हमने, इंटेग्रिटी में पढ़ा था ना, कहाँ पढ़ा था, अनबायस, अरे रुक जा यार, हाँ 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 हाँ, बायस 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 बायस, चलो एक बार देख लेना, अभी दिख नहीं रहा मुझे, ठीक है। अनबायस होना चाहिए, यानी किसी के बायसनेस में, किसी के बहकावे में, यानी किसी या फिर किसी के दबाव में नहीं होना चाहिए। यहाँ पे जिसको समझ ना आया वो लिख लीजिएगा।
बिना किसी के दबाव में, क्योंकि बहुत से बच्चों को ना ये वर्ड याद नहीं आते, तो अगर ऐसे आप ध्यान रखोगे तो याद आ जाएगा। ठीक है, next point, next paragraph. The audit report और presentation would be perceived to be fair, impartial, objective only when the auditor is independent in the organization. ये सब कब होगा भैया? वो ये सब फेयर ऑडिट रिपोर्ट, जो हमने ऑडिट रिपोर्ट पढ़ा था ना, फेयर, फेयर प्रेजेंटेशन होना चाहिए, जो सेकंड या थर्ड पॉइंट था, फेयर होगा, इम्पार्शियल होगा और ऑब्जेक्टिव होगा। कब होगा? जब ऑडिट इंडिपेंडेंट हो। ऑडिट रिपोर्ट बढ़िया कब बनेगी? ऑडिट रिपोर्ट ईमानदारी से कब बनेगी? जब ऑडिटर ही इंडिपेंडेंट हो। अगर ऑडिटर ही इंडिपेंडेंट नहीं है तो ऑडिट रिपोर्ट, ऑडिट रिपोर्ट कैसे आपका फेयर होगी और इम्पार्शियल होगी? ठीक है, आगे देखते हैं। The professional code of conduct of various chartered accountant bodies are also unequally required auditor to be independent to give credibility to the audit report. The principle of uh, independent independence requires an auditor to, देखो अब आपको ये चीज़ें थोड़ी कम समझ में आ रही होंगी कुछ ना। आईसीएआई, देखो क्या बोला इसने, accountant, chartered accountant body, chartered accountant body कौन सी है? आईसीएआई हमने पहली क्लास में पढ़ा था, जहाँ से सीए बन के निकलते हैं, institute of chartered accountant of India. और सीएस की भी, सीएस की भी ऑर्गेनाइजेशन है, institute of company secretary of India. ठीक है, तो ये जो लोग हैं इन आईसीआई के भी अपने कुछ कोड ऑफ कंडक्ट बने हुए हैं, कुछ रूल्स बने हैं, उन रूल्स में बता रखा है, जैसे बहुत सारे कोड ऑफ कंडक्ट हैं, ठीक है, आ, कम से कम 20 से 25 हैं जो जो सीए के बच्चे हैं वो पढ़ते हैं। उसमें बता रखा है कि आपको ऐसे चीज़ करनी है सच्चाई से, ये चीज़ ऐसे करनी है, ये चीज़ ऐसे करनी है, आप फ्रॉड नहीं कर सकते, आप कैश नहीं रख सकते अपने क्लाइंट का। कैश रखोगे तो ऐसे रखोगे कि उसी काम के लिए यूज़ हो जिस काम के लिए क्लाइंट ने बोला है। <clears throat> ठीक है, तो बहुत से कोड ऑफ कंडक्ट दे रखे हैं, उसी हिसाब से आपको ऑडिट परफॉर्म करना है। इस पॉइंट का मतलब यही हुआ, <coughs> जिसमें से कुछ चीज़ें इसने बता रखी हैं। अब यही चीज़ें इसने बुलेट्स में दे दी। देखिए, इंडिपेंडेंस वर्ड दे दिया, फ्री फ्रॉम बायसनेस यानी बायस नहीं होना चाहिए, फ्री यानी अनबायस होना चाहिए। ठीक है, ऑब्जेक्टिविटी मेंटेन करे, आ, मतलब पक्षपात ना करे वो किसी चीज़ का। ऑब्जेक्टिविटी का मतलब क्या होता है? पक्षपात होता है, या फिर अनबायस बोल लो, इसी को घुमा फिरा के ऑब्जेक्टिविटी, ऑब्जेक्टिविटी के अंदर ही आता है बायसनेस या फिर अनबायसनेस। बट फिर भी अगर किसी को जानना है और अच्छे तरीके से लिखना है, इसका हिंदी मतलब जानना है, तो ऑब्जेक्टिव का मतलब होता है बिना पक्षपात के। आप लिख लीजिए जिस, जिसको लिखना है अगर, बिना पक्षपात के लिए। फिर क्या है, ensure finding and conclusion are based only evidence. तो ऑडिटर को ऐसा इंश्योर करना है, ऐसा आ, सोच के चलना है कि जो भी मैं फाइंडिंग बताऊंगा, कंक्लूड करूंगा, वो ऐसा होना चाहिए बिना किसी, सॉरी, प्रॉपर सबूत के, प्रॉपर सबूत के, एविडेंस, बिना एविडेंस के ना बोले वो कोई भी बात, ठीक है। देखो क्या है ना, अभी जो ये बेसिक्स ऑफ Auditing चल रहा है ना, यहाँ पे आपको बहुत से पॉइंट्स ऐसे लगेंगे कि सर इसमें भी यही चीज़ बोली है, इसमें भी यही चीज़ बोली है, हम डिफरेंशिएट कैसे करें। इसीलिए जब हम लिखेंगे तो सर हम क्या ध्यान रखें, इसीलिए ना मैं बीच बीच में ना ये जो आपको मार्क करवा रहा हूँ ना, हर पॉइंट में ये वर्ड याद रखने हैं, <coughs> ठीक है। हर टॉपिक में, हर बुलेट पॉइंट में ये चीज़ें याद रखनी है आपको, इसीलिए मैं मार्क करवा रहा हूँ ताकि कल जब आप रिवाइज करोगे तो ये जो गोले मरवाए हैं मैंने, जो हाईलाइट करवाए हैं, ये हाईलाइटेड चीज़ें ही आपको मेंशन करनी है उस पर्टिकुलर पॉइंट में। और हाँ, ये प्रिंसिपल वाला टॉपिक बहुत इंपॉर्टेंट है, ये पेपर में आता है, ठीक है। लास्ट छठा पॉइंट, एविडेंस बेस्ड अप्रोच। अब यार बताने की ज़रूरत नहीं है ये, ठीक है। प्रूफ के बेस पे ही, सबूतों के बेस पे ही आपकी ऑडिट होनी चाहिए, या फिर सबूतों के बेस पे ही आप ऑडिट करोगे। अब एक चीज़ हमने पढ़ी थी, कंक्लूसिव था ना पीछे, एविडेंस होते कितने प्रकार के हैं ये समझ लो, ये आपकी बुक में शायद कहीं दे रखा होगा या नहीं भी दे रखा होगा। एविडेंस दो प्रकार के होते हैं Auditing में, परसुएसिव एविडेंस, कंक्लूसिव एविडेंस।
ठीक है, पहली बात आप ये समझिए, दो प्रकार के एविडेंस होते हैं, persuasive evidence and conclusive evidence. Persuasive evidence वो होते हैं कि किसी भी चीज़ को आप हंड्रेड परसेंट जानने की ज़रूरत नहीं है, परसुएसिव होना चाहिए एविडेंस। हंड्रेड परसेंट उसको ऐसा नहीं है कि हंड्रेड परसेंट आपको श्योरिटी ही देनी है, गारंटी ही देनी है। ऑडिटर कभी भी गारंटी नहीं दे सकता कि हंड्रेड परसेंट ऑडिट होता है। अभी हमने पढ़ा था ना ये, उसी के बेस पे ये चीज़ समझिए। और जब भी कभी आएगा ना एविडेंस कैसे होना चाहिए, तो एविडेंस आपके परसुएसिव होने चाहिए, audit evidence. Conclusive audit evidence नहीं होता। कंक्लूसिव ऑडिट एविडेंस कहाँ होता है? इन्वेस्टिगेशन में आएगा आपका एक टॉपिक Auditing का और इन्वेस्टिगेशन का डिफरेंस आएगा, वहाँ पे पॉइंट आएगा कि परसुएसिव एविडेंस और कंक्लूसिव एविडेंस, यानी ये होते हैं ऑडिट एविडेंस, इसे हम ऑडिट एविडेंस भी बोल सकते हैं। अगर कोई पूछे ऑडिट एविडेंस कौन से होते हैं, तो वो होते हैं परसुएसिव एविडेंस। ठीक है, चलो ये मोटा मोटा आपने जान लिया। पढ़ते हैं कि इसमें है क्या। In the process of audit auditor, in in this process auditor collects and evaluate evidence to establish fact and to draw conclusion and inference. Auditor is required to obtain sufficient audit evidence. देखो अब यहाँ पे आपको ये वाला वर्ड ध्यान रखना है, सफिशिएंट होना चाहिए, हंड्रेड परसेंट नहीं, बिल भी है और आपने देख लिया मशीनरी, इतना बहुत है। To enable him to draw reasonable conclusion which can be, which can base opinion on financial statement. मतलब सफिशिएंट हो ऑडिट, हाँ आपके पास सबूत सफिशिएंट सबूत हो, जैसे आपको आप वो देखते हो ना क्राइम पेट्रोल वगैरह वो जो आता है, सीआईडी वगैरह, वो क्या बोलता है कि इतना एविडेंस सफिशिएंट है गिरफ्तारी के लिए। तो कई बार आप सुनते हो ना उसमें ये बोलता है कि हमें ये प्रूफ भी चाहिए, हमें उसके मुंह से उगलवाना है कि ये चीज़ वो गलत कर रहा है या वो फिर ड्रग डीलर है। ऐसा आता है ना आपका ये सीआईडी वगैरह टाइप की मूवीज़ में या फिर आ, वो टीवी सीरियल्स में। ठीक है, तो सफिशिएंट होना चाहिए आपके कंक्लूजन के लिए। ये नहीं कि मैनेजमेंट ने आपसे बोल दिया कि सर देखो परचेज ना हमने सही सही किए हैं, तो आप परचेज को तो मान के चलो कि हमने सही किया, आप इस परचेज वाले पे ना टिक मार दो कि ये चीज़ ठीक है। ऐसा नहीं करना, एक सफिशिएंट नॉर्मल एविडेंस तो होना ही चाहिए आपके पास।
आगे कहते हैं by applying various audit techniques, अभी ऑडिट टेक्निक्स भी हम पढ़ेंगे। ऑडिटर कलेक्ट करेगा different type of evidence to support proposition and audit report. The auditor required to critically evaluate audit evidence with regard to credibility and usefulness. क्या बोल रहा है ये? ऑडिट टेक्निक को लगा के, अलग-अलग ऑडिट टेक्निक जो हम अब हम आगे पढ़ने वाले हैं, उसको लगा के वो एविडेंस को कलेक्ट करेगा, यानी सबूत इकट्ठा करेगा, अलग-अलग टेक्निक लगा के सबूत इकट्ठा करेगा और उसी बेस पे वो अपनी कंक्लूजन निकालेगा कि हाँ भाई चीज़ सही है गलत है, अपनी ओपिनियन देगा। ठीक है, तो यही चीज़ है आपकी ऑडिट एविडेंस में।